दोस्तों, मैं rajpandey, आप देख रहे हैं rcn news today. आइए जान लेते हैं अभी की latest update के बारे में। अभी की बड़ी खबर breaking news के बारे में बात करेंगे, पूरी खबर विस्तार से देंगे। पहली खबर बहुत ही धमाकेदार है। जैसा कि आप लोग आज के समाचार पत्र में पढ़े होंगे कि परीक्षा को रद्द करने की मांग चल रही है कि दरोगा भर्ती परीक्षा में जमकर धांधली हुई है, परीक्षा को रद्द किया जाए। इसमें दो राय नहीं है कि साल भर बैठाए गए थे, ठेका हुआ था, इसकी अभी तक पुष्टि नहीं हुई थी, लेकिन अब पुष्टि भी हो गई है कि पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में भर्ती परीक्षा में नकल कराने के लिए ठेका दिया गया था। तो पूरी खबर को जानने से पहले वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। अगर आप इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी प्रतिदिन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। साथ ही के साथ पूरी जानकारी दूंगा दरोगा भर्ती के संबंध में कि पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में किस प्रकार से ठेका दिया गया था। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज का समाचार पत्र है, इसमें लिखा हुआ है कि दरोगा भर्ती परीक्षा में नकल कराने वाले गिरोह का भंडाफोड़। गोरखपुर की खबर है, दरोगा भर्ती की ऑनलाइन परीक्षा में नकल कराने वाले गिरोह के तीन साथियों को एसटीएफ ने गिरफ्तार किया है। आरोपित पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में पास कराने की गारंटी लेते थे। वह साल भर की व्यवस्था कराकर अभ्यर्थियों को अलग कमरे में बैठाकर परीक्षा दिलाते थे। सातिर दो अभ्यर्थियों को परीक्षा दिला भी चुके हैं। एसटीएफ निरीक्षक ने तीनों आरोपितों के खिलाफ जालसाजी करने का मुकदमा दर्ज कराया है। सवाल है कि और जो लोग हैं और जो साल भर गैंग है उन्हें पकड़ा गया, कुछ को तो पकड़ लिया गया और कुछ गुप्त हैं। जो गुप्त हैं उनके बारे में कोई भी जानकारी किसी को नहीं है। तो क्या दरोगा भर्ती की मेरिट हाई नहीं जा सकती है? भाई जिनका जुगाड़ होगा, जो परीक्षा में साल भर बैठाए होंगे, पकड़े नहीं गए होंगे, वो खुश होंगे कि परीक्षा ना रद्द हो, मेरिट हाई जाएगी तभी उनका सिलेक्शन होगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि एसटीएफ को सूचना मिली थी कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं पदोन्नति बोर्ड की ओर से हो रही उप निरीक्षक नागरिक पुलिस एवं अन्य पदों की सीधी भर्ती ऑनलाइन परीक्षा में बड़ा फर्जीवाड़ा किए जाने की तैयारी है। टीमें सक्रिय हुई तो पता चला कि गोरखपुर स्थित N S I E I T के cluster head Anubhav Singh, Madeto ventures private limited केंद्र के संचालक अश्विनी दुबे, कैवेलियर एनिमेशन सेंटर के आशीष शुक्ला, सिद्ध विनायक ऑनलाइन सेंटर मोहरीपुर के दीपक दिवाकर उर्फ रिंटू एवं सेनापति ओम ऑनलाइन सेंटर रुस्तमपुर के केंद्र संचालक नित्यानंद गौड़, संतोष यादव और रजनी दीक्षित इस खेल में शामिल हैं। तो बहुत बड़ी टीम है। इनका खुलासा भी हुआ, समाचार पत्र में खबर भी आई है, लेकिन सरकार इसे संज्ञान में नहीं ले रही है। यूपी टेट की परीक्षा को तुरंत रद्द कर दिया गया। यूपी, और मैं आपको बताना चाहता हूं, यूपी टेट परीक्षा पर त्वरित कार्रवाई की गई। तो क्या दरोगा भर्ती परीक्षा पर कार्रवाई नहीं की जानी चाहिए थी?
क्या नहीं की जानी चाहिए? आपको मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी कहते हैं कि हमारी सरकार में पारदर्शी भर्ती प्रक्रिया है। जैसे ही मुझे पता चला कि पेपर लीक हो गया है, हमने कहा कि परीक्षा को तुरंत रद्द करो। मुख्यमंत्री जी ने ऐसा बोला था अपने मंच से। तो क्या दरोगा भर्ती परीक्षा में धांधली नहीं हुई है? क्या दरोगा भर्ती परीक्षा रद्द नहीं होनी चाहिए? होनी चाहिए, क्योंकि बड़े पैमाने पर धांधली हुई है। और यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में परीक्षा पास कराने का ठेका लिया गया था और अलग कमरे में व्यवस्था थी। जब अलग कमरे में व्यवस्था थी, जहाँ जहाँ ऐसा खेल हुआ होगा वहाँ के जो कैंडिडेट होंगे उन्हें पता ही नहीं होगा कि आखिरकार उस परीक्षा केंद्र पर कैसा खेल हो रहा है। जहाँ भंडाफोड़ हो गया अलग बात है, जहाँ भंडाफोड़ नहीं हुआ है उसका क्या होगा। तो क्या परीक्षा रद्द होनी चाहिए या नहीं? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगली खबर यूपी चुनाव 2022 को लेकर है। यूपी चुनाव 2022 बहुत ही नज़दीक है और चुनाव आयोग के द्वारा तैयारियां भी तेज कर दी गई हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, डीएम सोनभद्र आगामी विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 को सकुशल संपन्न कराने के दृष्टिगत नोडल व सहायक नोडल अधिकारी के साथ की गई बैठक। चुनाव में किसी प्रकार की न हो समस्या, संबंधितों को दिए गए आवश्यक प्रबंध के निर्देश। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, डीएम सोनभद्र हैं और चुनाव आयोग के द्वारा निर्देश दिया गया कि आप तैयारियां शुरू कर दीजिए और तैयारियां चल भी रही हैं। आदर्श आचार संहिता 10 से लेकर 18 के बीच लगेगी। 10 जनवरी से लेकर 18 जनवरी के बीच आदर्श आचार संहिता लागू हो जाएगी। 5 जनवरी के पहले आदर्श आचार संहिता नहीं लगेगी, इतना आप नोट कर लेना। 5 जनवरी के बाद यानी कि 10 से लेकर 18 के बीच में आदर्श आचार संहिता लगेगी, जिसके संबंध में आपको पहले ही जानकारी दे रहा हूँ। इसके पहले भी मेरे द्वारा आपको बताया गया कि दूसरे या तीसरे सप्ताह में आदर्श आचार संहिता लगेगी, लेकिन मैं आपको बता दूं 10 से 18 के बीच में चुनाव की तिथियों का ऐलान किया जाएगा, उसी समय से आदर्श आचार संहिता लागू हो जाएगी। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है। अब भर्ती परीक्षाएं प्रभावित होंगी या नहीं, यह तो वक्त बताएगा। और जो मेरे द्वारा बताना था मैंने आपको पहले ही बता दिया है, किस प्रकार से भर्ती परीक्षाएं बाधित होंगी, किस प्रकार से पंचायत चुनाव में भर्ती परीक्षाएं बाधित हुई हैं। बिहार के पंचायत चुनाव की मैं बात कर रहा हूं, तो बिहार में अगर पंचायत चुनाव में भर्ती परीक्षाएं बाधित हो सकती है, चुनाव आयोग परीक्षा कराने के लिए परमिशन नहीं दे रहा है, तो यूपी विधानसभा चुनाव है, पंचायत चुनाव से बड़ा चुनाव है, तो क्या इसमें परीक्षा कराने की अनुमति चुनाव आयोग के द्वारा दी जाएगी? सबसे अहम सवाल है। इसके संबंध में कोई अपडेट मिलेगी तो मैं आपको अवश्य दूंगा। एक और महत्वपूर्ण खबर है जिसके संबंध में आपको जानकारी होना जरूरी है। यह है मोदी सरकार। जैसा कि आपको मालूम होगा, अगर कोई चूहा पुल को कतर डाले कोई भी चूहा पुल को चाल डाले तो आखिरकार उस पुल में कितना पैसा लगा होगा। खपरा मोहाल आरओबी की जांच रिपोर्ट में खुलासा, सेतु निगम ने स्टेशन के चूहों को जिम्मेदार ठहराया। चूहों ने कुतर डाला 40 करोड़ का पुल। बताइए, 40 करोड़ का पुल चूहों ने कुतर डाला। यही है डेवलपमेंट, यही है डेवलपमेंट। अब भी 40 करोड़ रुपए का लागत इसमें लगा होगा या नहीं लगा होगा तो ईश्वर जाने। जब चूहा कुतर रहा है और चूहे की तस्वीर सामने है तो बताइए इसमें 40 करोड़ लगा है या नहीं। तो क्या इस पुल में घोटाला हुआ है? आपकी राय हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यहाँ पर देखिए परत की चौड़ाई कितनी है, परत की चौड़ाई आपको देखनी चाहिए। देखिए यहाँ पर परत की चौड़ाई कितनी है। तो यही है डेवलपमेंट, यही है विकास। अगली अपडेट है नॉर्मलाइजेशन को लेकर। पटवारी भर्ती परीक्षा को लेकर बड़ी खबर है, राजस्थान की खबर है, जिसके संबंध में आपको जानकारी होना आवश्यक है। नॉर्मलाइजेशन से जारी किया जाएगा परिणाम। जितने भी राजस्थान के प्रतियोगी छात्र हैं, वीडियो को शेयर कर दें, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। परिणाम आपका तैयार हो चुका है, परिणाम इसी महीने जारी किया जाएगा, जिसकी तैयारियां चल रही हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाते हुए घोषित करेगा परिणाम। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है। पटवार परीक्षा कब हुई थी? पटवार परीक्षा 23 व 24 अक्टूबर 2021 को हुई थी। दो पारी में कंडक्ट कराई गई थी। यहाँ पर पारी लिखा हुआ, उत्तर प्रदेश में पाली बोला जाता है, जिसमें पंद्रह दशमलव बासठ लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे, जिसमें 5 लाख महिलाएं और बाकी पुरुष अभ्यर्थी हैं। प्रक्रियाएं चल रही हैं और मैं आपको बताना चाहता हूं कि परिणाम बहुत जल्द आने वाला है। जो मुझे जानकारी मिली, दिसंबर के अंतिम या जनवरी के फर्स्ट वीक में परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। एक और महत्वपूर्ण खबर दे दूं, इसी माह शुरू होगी टेक्निकल हेल्पर की भर्ती प्रक्रिया। यह भी राजस्थान की खबर है, जयपुर की खबर है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, बिजली निगमों में टेक्निकल हेल्पर की भर्ती का इंतजार कर रहे लाखों बेरोजगारों के लिए यह राहत की खबर है। इस महीने में टेक्निकल हेल्पर की भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हो सकता है। इस मामले को लेकर ऊर्जा मंत्री भंवर सिंह भाटी से राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष उपेन्द्र यादव ने मुलाकात की। उन्होंने इसके संबंध में जानकारी दी है। तो आपके लिए गुड न्यूज़ है, तैयारी करते रहिए। अकाउंटेंट के पद होंगे, स्टेनोग्राफर के पद होंगे, इत्यादि पद हो सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, यही एक भर्ती नहीं आएगी, बहुत सारी भर्तियाँ आपको देखने को मिल सकता है। और जूनियर अकाउंटेंट और स्टेनोग्राफर भर्ती परीक्षा का जल्द परिणाम घोषित होगा, इसके संबंध में भी उन्होंने जानकारी दी है।
एक और बड़ी खबर है, जैसा कि मैं बार बार आपसे कहता हूं कि उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश सरकार राजस्थान सरकार कितना नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती है, इसके संबंध में आपको जानकारी होना आवश्यक है। राजस्थान सरकार ने भले ही राज्य की परीक्षा हो, बस को फ्री किया था, या गर्व की बात थी, प्रतियोगी छात्रों के लिए हित की बात थी, बेरोजगारों के लिए हित की बात थी कि उनका पैसा बचा, अगर उन्होंने फीस दिया तो किराया नहीं देना पड़ा। एक और गुड न्यूज़ दूँ, ये राजस्थान की है। राजस्थान राजपथ परिवहन निगम केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा आयोजित सी टेट दिसंबर 2021 प्रतियोगी परीक्षा जो दिनांक 16/12/2021 से 13/1/2022 तक अलग अलग दिनांक व परिवार पारिवार आयोजित की जानी है। सम्मिलित होने वाले परीक्षार्थियों को राजस्थान राज्य सीमा में निःशुल्क यात्रा सुविधा संबंध में। तो बताइए, इतनी अच्छी सरकार कौन सी होगी? योगी जी निर्देश दिए तभी उसका पालन नहीं हुआ, बस वाले किराया वसूल लिए। आपको मालूम होगा यूपी टेट में फ्री बस सेवा देते देते चुनाव आ गया और यहाँ पर चुनाव के पहले ही फ्री बस सेवा दिया जा रहा है, बल्कि केंद्र की परीक्षाओं में दिया जा रहा है, सी टेट की परीक्षाओं में दिया जा रहा है। तो आप सोचिए कि राजस्थान सरकार बेरोजगारों के लिए कितना कर रही है। क्या इतना उत्तर प्रदेश सरकार कर पाएगी, बीजेपी सरकार कर पाएगी? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। एक और महत्वपूर्ण खबर मैं आपको दे दूं लेखपाल भर्ती को लेकर। जैसा कि आपको मालूम होगा कि लेखपाल भर्ती का नोटिफिकेशन अभी जारी नहीं हुआ है, एएनएम का नोटिफिकेशन आने वाला है, उसके बाद लेखपाल भर्ती का नोटिफिकेशन आएगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि सभी को मौका मिलेगा। मैं मानता हूं सभी को मौका मिलेगा, लेकिन आवेदन करने के लिए, फीस देने के लिए, ईमानदारी से बता रहा हूं, आवेदन करने के लिए, फीस देने के लिए सभी को मौका मिलेगा। इसके संबंध में कई बार मैं आपको जानकारी दे चुका हूं। लेकिन मुख्य परीक्षा में बैठेंगे सोलह दशमलव पाँच से अट्ठारह गुना, इससे ज़्यादा मुख्य परीक्षा नहीं देंगे। और मैं आपको बताना चाहता हूं, सभी से आवेदन करवाने के बाद हो सकता है परीक्षा चुनाव से पहले ना हो, हो सकता है। अगर चुनाव से पहले हो जाएगा तो पोल खुल जाएगा कि भैया कितने लोग, कितने कैंडिडेट परीक्षा में बैठेंगे। इसलिए मैं आपको पहले बता दे रहा हूं कि सोलह दशमलव पाँच से लेकर अट्ठारह गुना कैंडिडेट मुख्य परीक्षा में बैठेंगे। परीक्षा प्रबल संभावना है कि चुनाव के बाद हो। अगर चुनाव आयोग परमिशन देगा तब परीक्षा फरवरी के दूसरे पखवाड़े तक हो सकती है, नहीं तो संभावनाएं कम है। तो चुनाव के बाद परीक्षा अगर होगी तो जितने लोग आवेदन किए होंगे, पाँच लाख, छः लाख, सात लाख, सभी लोग जमकर बीजेपी को वोट करेंगे, इसमें दो राय नहीं है। लेकिन जब परीक्षा के संबंध में शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा 16.5 गुना अभ्यर्थियों को, 18 गुना अभ्यर्थियों को, तब आपको पता चलेगा कि वास्तव में हकीकत क्या है। तो हकीकत से रूबरू इस चैनल के माध्यम से आपको करा दिया गया है। भविष्य में यही होगा जो मैं आपको बता रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। अगर ऐसा ना हुआ तो चैनल अनसब्सक्राइब करके चले जाना। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए आप हमसे जुड़ें, जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। एक और महत्वपूर्ण खबर दे दूं, TGT PGT नया भर्ती विज्ञापन को लेकर क्या इस वर्ष TGT PGT भर्ती विज्ञापन जारी होगा? तो मैं आपको बता दूं, नहीं जारी होगा। अधियाचन की प्रक्रिया को पूरा कर लिया जाएगा, पूरी प्रक्रियाएं पूरी हो जाएंगी, शासन के निर्देश के बाद ही विज्ञापन जारी होगा। जनवरी माह में अगर शासन ने निर्देश दिया तो भर्ती का विज्ञापन आएगा, अन्यथा विज्ञापन नहीं आने वाला है। दिसंबर के तीसरे सप्ताह तक विज्ञापन की कोई उम्मीद नहीं है। 28 से लेकर 10 जनवरी के बीच में अगर विज्ञापन आना होगा तो आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, या शासन के ऊपर डिपेंड करता है। तो किसी को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आगे मुझे अपडेट मिलेगी तो इस चैनल के माध्यम से आपको सही और सटीक दी जाएगी। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।